Hello everyone, welcome back my YouTube channel. I hope आप सब अच्छे होंगे। कहानी श्रृंखला के अंतर्गत आइए सुनते हैं हिंदी साहित्य की प्रसिद्ध कहानी भेड़िए। इसे लिखा है भुवनेश्वर जी ने। भेड़िया क्या है? खारू बंजारे ने कहा, मैं अकेला पनेटी हूँ, भेड़िया मार सकता हूँ। मैंने उसका विश्वास कर लिया। ये खारू किसी चीज़ से नहीं डर सकता और हालाँकि सत्तर के आसपास होना और एक उम्र की गरीबी के सबसे वह बुझा बुझा सा दिखाई पड़ता था, पर तब भी उसकी ऐसी बातों को उसके कहने के साथ ही यकीन करना पड़ता था। उसका असली नाम शायद इफ्तिखार या ऐसा ही कुछ था, पर उसका लघुकरण खारू बिल्कुल चस्पा होता था। उसके चारों ओर ऐसी ही दुरूह और दुर्भेद्य कठिनता थी। उसकी आँखें ठंडी और जमी हुई थी और घनी सफ़ेद मूँछों के नीचे उसका मुँह इतना असान्निध्य और निर्दयी था जितना एक चूहेदान जीवन से वह निपटारा कर चुका था। मौत उसे नहीं चाहती थी, पर तब भी वह समय के मुँह पर थूक कर जीवित था। तुम्हारी भली या बुरी राय की परवाह किए बिना भी वह कभी झूठ नहीं बोलता था। और अपने निर्दयी कटु सत्य से मानो यह दिखला देता था कि सत्य भी कितना असर और भयानक हो सकता है। खारू ने मुझसे यह कहानी कही। उसका वह ठोस तरीका और गहरी बेसरोखी जिसने उसे यह कहानी कही, मैं शब्दों में नहीं लिख सकता था, पर तब भी ये यह कहानी सच बताना चाहता हूँ। इसका एक एक लफ्ज़ मैं किसी चीज़ से नहीं डरता, हाँ, सिवा भेड़िए के, ये किसी चीज़ से नहीं डरता। खारू ने कहा, एक भेड़िया ही नहीं, दो चार नहीं, भेड़िए का झुंड, दो सौ तीन सौ जो जाड़े की रातों में निकलते हैं और सारी दुनिया की चीज़ें जिनकी भूख नहीं बुझा सकती, उनका उन शैतानों की फौज का कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता। लोग कहते हैं अकेला भेड़िया कायर होता है, यह झूठ है। भेड़िया कायर नहीं होता, अकेला भी वह सिर्फ चौकन्ना होता है। तुम कहते हो लोमड़ी चालाक होती है, तो तुम भेड़ियों को जानते ही नहीं। तुमने कभी भेड़िया का शिकार करते देखा ही नहीं। किसी का बारहसिंगे का वह शेर की तरह नाटक नहीं करता, भालू की तरह शेखी नहीं दिखाता। एक मर्तबा, सिर्फ एक मर्तबा गेंद सा कूदकर उसकी जांघ में गहरा जख्म कर देता है। बस फिर पीछे, बहुत पीछे रहकर टपकते हुए खून की लकीर पर चलकर वहाँ पहुँच जाता है जहाँ वह बारहसिंगा कमज़ोर होकर गिर पड़ा है। यह उछलकर एक क्षण में अपने से तिगुना जानवर का पेट चाक कर देता है और वहीं चिपका जाता है।
भेड़िया बला का चालाक और बहादुर जानवर है। वह थकना तो जानता ही नहीं है। अच्छे पछैया बैल हमारे बंजारी गड्ढों को घोड़ों से तेज ले जाते हैं और जब उन्हें भेड़ियों से तेज कोई चार पैर का जानवर नहीं दौड़ा सकता। सुनो, मैं ग्वालियर के राज से गार्डन में आ रहा था। अजीब सर्दी थी और भेड़िया गोलों से निकल पड़े थे। हमारा गड्ढा काफ़ी भरा था। मैं, मेरा बाप, गिरस्ती और तीन नटनियाँ पंद्रह पंद्रह साल की, हम लोग उन्हें पछा लिया जा रहे थे। किस लिए? मैंने पूछा। तुम्हारा क्या ख्याल है? मुंजरा करने। अरे, बेचने के लिए। और वह किस मसरफ की है ग्वालियर की नटनियाँ? छोटी छोटी गदबद्दी होती हैं और पंजाब में खूब बिक जाती है। यह लड़कियाँ होती तो बड़ी चौकी है, पर भारी भी खूब होती है। हमारे पास एक तेज बंजारन गड्ढा था और तीन घोड़ों से तेज भागने वाले बैल। हम लोग तड़के ही चल दिए थे। दिन ही दिन में हम आगे जाने वाले साथियों से मिल जाना चाहते थे। वैसे डर के लिए हमारे पास दो मकान और एक टोपीदार बंदूक थी। बैल हौसले से भाग रहे थे और हम लोग बीस मील निकल आए थे कि बड़े मियाँ ने घूमकर कहा, खारे भेड़िया है। मैंने तेज़ी से कहा, क्या कहा? भेड़िया है? होते तो बैल ना चौंकते। बेटे ने सर हिलाकर कहा, नहीं भेड़िया ज़रूर है। खैर वह हमसे दस मील पीछे है और हमारे बैल थक चुके हैं, लेकिन हमारे पास पचास मील और जाना है। बूढ़े ने कहा, और मैं इन भेड़ियों को जानता हूँ। पाँच साल इन्होंने कुछ कैदियों को खा लिया था और भेड़िया और सिपाही की बंदूकों के सिवा कुछ ना बचा। बंदूक भर लो। मैंने मकानों को तान के देखा। बंदूक तोड़ी, सब ठीक था। बारूद की नई पोंगली भी निकल के देख ले, मेरे बाप ने कहा। बारूद की पोंगली? मैंने कहा, मेरे पास तो पुरानी ही वाली है। तब बूढ़े ने मुझे गालियाँ देनी शुरू की, तू यह है, तू यह है। मैंने पूरा गड्ढा उलट डाला, पर नई पोगली की कहीं नहीं थी। मेरे बाप ने भी सब टंडोटा, तू झूठ बोलता है, तू भेड़िए की औलाद, मैंने तुझे नई पोंगली दी थी, पर वह बारूद यही कहीं नहीं थी। मेरे बाँस ने बाप ने मेरी पीठ पर कुहनी मारते हुए कहा, शहर पहुंचकर मैं तेरी ख्याल अधेड़ दूँगा। शहर पहुंचकर और इसी वक्त अचानक बैल एकदम रुककर पूंछ हिलाकर ज़ोर से भागी। मैंने सुना, मीलों दूर तक आवाज़ आ रही थी, बहुत धीमी, जैसे खंडरों में भी आंधी गुजरती आती है। हवा मैंने सहम के कहा, भेड़िए मेरे बाप ने नफरत से कहा और बैलों को एक साथ किया, पर उन्हें मार की ज़रूरत नहीं थी। उन्हें भेड़ियों की बू आ गई थी और ये जी तोड़ भाग रहे थे। दूर से एक छोटे से काले धब्बे को हरकत करते देख रहा था। उस सैकड़ों मील के चपेट रेगिस्तान बंजर में तुम मीलों की चीज़ देख सकते हैं और दूर पर उस काले धब्बे को बादल की तरह आते मैं ये देख रहा था। बूढ़े ने कहा, जैसे ही वह नज़दीक आ जाए, मारो एक भी तीर बेकार गया तो मैं कलेजा निकाल दूँगा। और तब उन तीन लड़कियों ने एक दूसरे से चिपट कर टिशुए आँसू बहाना शुरू कर दिया। चुप रहो, मैंने उनसे कहा। तुमने आवाज़ निकाली और मैंने तुम्हें नीचे ढकेला। भेड़िया बूढ़ते हुए चले जाते हैं। हम लोग भरी पथरीली धरती पर उड़ रहे थे, पर भेड़िया बूढ़े ने लगाए छोड़ दी और बंदूक संभाल कर बैठा। मैंने कमान संभाली और मैं अंधेरे में उड़ती हुई मुर्गियों का शिकार कर सकता था। और मेरा बाप वह जो जिस चीज़ का निशाना ताकता था, भगवान उसे भूल जाता था। कोई चार सौ गज गज पर मेरे बाप ने आगे वाले भेड़ियों को गिरा दिया। धाएँ धाएँ उसने नटों की तरह एक कालाबाजी खाई और फिर दूसरी बिल्कुल नटों की तरह। बैल पागल होकर भाग रहे थे। हवा में उनके मुँह का फैन उड़कर हमारे मूछों पर मेह की तरह गिरता था और वे रंभा रहे थे, जैसे बंजरियों ब्याहने वाली भैंसों की नकल करती है। पर भेड़िया नज़दीक ही आते जा रहे थे। गिरे हुए भेड़ियों को वे बिना रुके खा लेते थे। वे उनके ऊपर तैर जाते थे। मेरे बाप ने मेरे कंधे पर बंदूक की नली रख दी। धाएँ धाएँ मेरे गर्दन पर रख तक जला, जले का दाग है। मैंने भी सोलह तीरों से सोलह ही भेड़िए गिराए। बूढ़े ने दस मारे थे, पर तब भी यह गोल बढ़ता ही आता था। ले बंदूक ले, उसने कहा, मैं बैलों को देखूँगा। उसका ख्याल था कि बैल उससे भी तेज भाग रह सकते हैं, पर यह ख्याल गलत था। दुनिया के कोई बैल उससे तेज नहीं भाग सकते। मैं बंदूक का भी निशाना खूब लगाता था, पर वह देसी जंग लगी बंदूक, खैर, वह लड़की उसे पाँच मिनट में भर देती थी। बांदी अच्छी लड़की थी, वह बंदूक भरती थी, मैं निशाना मारता था, अचूक। मैंने दस और गिराए, धाएँ धाएँ धाएँ। जब सभी बारूद ख़त्म हो गए तो भेड़िए भी कुछ हार से मालूम होते थे। मैंने कहा, अब ये वे पिछड़ गए। बूढ़ा हंसा, वह इतनी सी बात से नहीं बिछड़ सकते, पर मैं मरते मरते कह चलूँगा कि सात मुल्क के बंजारों में खारे सा खारा निशानेबाज नहीं है। मेरा बाप बूढ़े में, बुढ़ापे में बड़ा हंसोड़ हो गया था। हाँ तो भेड़िए कुछ पीछे रह गए थे और उन्हें कुछ खाने को मिल गया था। सब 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 चट।
बैलों पर कोड़ा बोल रहा था कि पाँच मिनट बाद ही उन्होंने फिर हमारा पीछा शुरू किया। वे हमसे दो सौ गज पर रह गए होंगे और बढ़ते ही आते मेरे बाप ने कहा, सामान निकाल कर फेंको, गड्ढा हल्का करो। एक बारागी ठोकर खाकर गड्ढा चकराकर चला। बंजारों से यह गड्ढा अफसर था और सब सामान फेंक कर हमने उसे फलसा हल्का कर दिया था और कुछ देर तो हम भेड़िए से दूर निकलते महसूस हुए, पर तुरंत ही वह वापस आ गया। बड़े मियाँ ने कहा, अब तो एक बैल खोल दो। क्या मैंने कहा, दो बैल गड्ढा खींच ले जाएँगे। उसने कहा, अच्छा तब एक नटनिया फेंक दो। मैंने उन तीन में से मोटी को ही उठाया और गड्ढे के बाहर झुकाकर फेंक दिया। हाँ, ग्वालियर की नटनिया, उसे दांत लगा दो तो वह भी भेड़िए का मुकाबला कर ले। पहले तो वह भागी, पर यह जानकर कि भागना बेकार है, घूमकर खड़ी हो गई और सामने वाले भेड़िए की टांगें पकड़ ली, पर इससे भी क्या फ़ायदा था। एकदम वह नज़र से ओझल हो गई जैसे किसी कुएँ में गिर पड़ी हो। गड्ढा हल्का होकर और आगे बढ़ा, पर भेड़िया फिर लौट आए। दूसरी फेंको, बड़े मियाँ ने कहा। पर अब अब की मैंने कहा, आखिर क्या हम लोग सर करने के लिए मारे मारे फिरते हैं। एक बैल ने खोल दो। मैंने एक बैल खोल दिया। वह पीठ पर पूंछ रखकर चिघाड़ता हुआ भागा और गोल उसके पीछे मुड़ गया। मेरे बाप की आँखें में आँसू भर गया। बड़ा असील बैल था, बड़ा असील बैल था, वह बुदबुदा रहा था। हम बच तो गए, मैंने कहा। तभी हाँ हाँ गोल वापस आ गया था। आज कयामत का दिन है, मैंने कहा और बैलों को इतना भगाया कि मेरी हथेलियों में खून छल्ला आ गया। पर भेड़िया पानी की तरह चले जा रहे थे और हमारे बैल मर के गिरना ही चाहते थे। दूसरी लड़की भी फेंको मेरे पास, बाप ने चीख कर कहा। इन दोनों में बांदी सारी थी और कुछ सोचकर कांपते हाथों वह अपनी चाँद की नथनी उतारने लगी थी और मैंने शायद बताया नहीं, मुझे वह कुछ अच्छी भी लगती थी। इसलिए मैंने दूसरे से कहा, तू निकल, पर उसको तो जैसे गिरी थी वैसे ही पड़ी रही थी रही थी। गाड़ा और हल्का हो गया और तेज दौड़ने लगा, पर पाँच ही मील में भेड़िए फिर वापस आ गए। बड़े मियाँ ने गहरी सांस ली, माथा पीट लिया। हम क्या करें, भीख मांग के खाना बंजारों का दीन है। हम रईस बनने चले थे। मैंने बांदी की तरफ देखा, उसने मेरी तरफ। मैंने कहा, तुम कूद कद पड़ोगे कि मैं तुम्हें धकेल दूँ। उसने चांदी की नथ उतार कर मुझसे दे दी और बाहों से आँखें बंद किए कूद पड़ी। गड्ढा बिल्कुल हवा सा उड़ने लगा। वह पूरे बंजारों में गड्ढों का अफसर था। पर हमारे बैल बहुत थक गए थे और बस्ती तक पहुँचने के लिए अब भी तीस मील बाकी थे। मैं बंदूक के कूदे से उन्हें मार रहा था, पर भेड़िए फिर भी आ गए, लौट आए। मेरे बाप के मुँह से पसीना टपकने लगा। लाओ, दूसरा भी बैल खोल दो। मैंने कहा, यह मौत के मुँह में जाना है, हम लोग दोनों मारे जाएँगे। हमें या तुम्हें किसी को तो बचाना चाहिए। तुम ठीक कहते हो, उसने कहा। मैं बूढ़ा आदमी हूँ, मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो गई है, मैं खुद पढ़ूँगा। मैंने कहा, हिरासत मत हो, हिरास मत होना, मैं ज़िंदा रहा तो एक एक भेड़िया का काट डालूँगा। तू मेरी असील बेटा है, मेरे बाप ने कहा और मेरे दोनों गाल चूम लिए। उसने अपने दोनों हाथों में बड़ी बड़ी झुर्रियाँ ले ली और गले में मजबूत से कपड़ा लपेट लिया। रुको, उसने कहा, नए जूते पहनो। मैं इन्हें दस साल पहनता, पर देखो तुम उन्हें मत पहनना। मरे हुए आदमियों के जूते नहीं पहने जाते। तुम इन्हें बेच देना। उसने जूते खींचकर गड्ढे पर फेंक दिए और भेड़ियों के बीचों बीच कूद पड़ा। मैंने पीछे घूमकर नहीं देखा, लेकिन थोड़ी देर में उसे चिल्लाते सुनाता रहा, यह ले, यह ले, भेड़िए की औलाद, भेड़िए की औलाद। और फिर चट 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 मैं किसी तरह भेड़िए से बच गया। खारू ने मेरे डरे हुए चेहरे की तरफ़ देखा, ज़ोर से हंसा और फिर खखा कर बहुत सा ज़मीन पर थूक दिया। मैंने दूसरे ही साल उनसे साठ भेड़ियों और हमारे खारू ने फिर हंसकर कहा, पर उसके साथ ही उसकी आँखों में एक अनहोनी कठिनता आ गई और वह भूखा नंगा उठकर सीधा खड़ा हो गया।